इस बार भी ग्रीन वार रूम आज से 24 इंटू 7 काम करना शुरू कर रहा है इस ग्रीन वार रूम को जनता के साथ जोडने के लिए ग्रीन दिल्ली आएप जो दिल्ली सरकार ने लाउंच किया है ग्रीन दिल्ली आएप सीधे दिल्ली के लोग अपने मुबाइल पर चाहे ऑंडुरॉड फोन हो चाहे आई यूएस फोन हो आप ग्रीन दिल्ली आएप प्ले स्टोर से अपने मुबाइल पर डाउनलोड कर ले और आप दिल्ली के किसी भी कोने में, कहीं पर भी, अगर किसी तरह के प्रदूसर्ण को फैलाने वाली गत्विती आपको दिखती है, आप उसका फोटो ले करके, कम्प्लेंट इस ग्रीन दिल्ली आएप पर आप भेज सकते हैं जो दिल्ली भर से कम्प्लेंट आएगी, वो सिधे वार रूम में आती है, वार रूम से दिल्ली के 28 विभागों में डायरेक्ट कॉम्णिकेशन किया जाता है, 28 डिपार्टमेंट के कोडिनेशन के लिए हर डिपार्टमेंट में एक एक नोडल अधिकारी बन्युक्त किया गय और वो नोडल अधिकारी सिधे वार रूम से जुड़ता है, दिल्ली के किसी भी कोने से जो कम्प्लेंट आती है, उसे वार रूम की टीम उन तक पहुचाती है, उसको मनिटर करती है, इसके लिए आज इस ग्रीन वार रूम में पिछले साल 9 सदस्य टीम थी, इस बार उसे पढ़ा करके 17 सदस्य टीम इस वार रूम में नूट किया जा रहा है, जिसके इंचार्ज के रूप में डाक्टर नंधिता मोहितरा जो इन्वार्मेंटल साइंटिस्ट हैं, उनको जिम्मेदारी दी गई है, और इनके साथ ये पूरी 17 लोगों की टीम इस बार वार रूम को और मजबूती के साथ इंप्लिमेंटेशन के काम को मॉनिटर करेगी, उसको इंस्योर करेगी, अभी तक वार रूम का काफी सकरात्मक सपोर्ट रहा है, आम तोर पर डिपार्टमेंट को हम टास्क देते ही हैं, अलग-अलग टीमें बनाई गई हैं हर डिपार्टमेंट की, लेकिन डिपार्टमेंट ग्राउंड पे काम क्या कर रहा है, सीधे ये वार रूम ग्रीन दिल्ली आयप के माध्यम से हमारा आख कान बनता है, डिपार्टमेंट जो बात कह रहा है और जो ग्राउंड से हमें कम्प्लेंट आती है, उससे हमें पता चलता है कि कौन विवाग क इसा काम कर रहा है किस एरिया में ज़्यादा प्रदूसन की समस्या हो रही है तो ये ग्रीन दिल्ली आएप के माध्यम से हम सीधे दिल्ली के लोगों के साथ जुड़ते हैं और हम दिल्ली के लोगों से भी चाहते हैं क्योंकि अगर आज दिल्ली के अंदर 30% से ज़्यादा प्रदूसर्ण का आस्तर कम हुआ है उसमें दिल्ली सरकार की पहल कदमी के साथ साथ दिल्ली के लोगों का सहयोग सबसे महत्पून रहा है क्योंकि लोगों के सहयोग के बगएर इतना बड़ा काम नहीं हो सकता है क्योंकि दिल्ली चारो तरफ से गिरा है दिल्ली के अंदर जो प्रदूस्वन होता है CSC की रिपोर्ट पिछले दिनों आई थी सर्दियों के मौसम में जब सबसे अधा प्रदूस्वन होता है 31% दिल्ली का सोर्स है 69% बाहर के NCR के सोर्सिस से आता है तो ऐसे में सभी लोग मिल करके जब प्रियास करेंगे तभी हम इसमें सफलता पराप्त कर सकते हैं इसलिए मैं दुबारा दिल्ली के लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि आप Green Delhi आप डाउनलोड करें कहीं भी कुछ भी दिखता है आप भेजें वार रोम उस पर ततपरता के साथ काम करेगा डिपार्टमेंट के साथ वाडनेशन का काम करेगा और इसके निप्टारे की तरफ हम बढ़ेंगे